कि मैं बसक्राइं करते हैं चापटर पोर वाट्रेटिक को स्वाइशन को सौन करने के लिए एक पाट्रेटिक फॉर्मुला होगा और मूलप और टिक फॉर्मुला क्या रहता है एक के सदी करते हो माइनस B प्लस माइनस इंडर रूट B स्क्वेर माइनस 4 AC अपॉर टूए यह क्वाट्रेटिक फॉर्मूला है क्वाट्रेटिक एक्वेशन को सॉल्ल करने के लिए एक फॉर्मूला है उसका नाम है क्वाट्रेटिक फॉर्मूला X is equal to minus B प्लस माइनस अंडरूट B स्क्वेर माइनस 4 AC अपॉर्मूला जो ग्वाट्रेटिक एक्वेशन रहता है स्कोर जन्रल ग्वाट्रेटिक एक्वेशन एक्स स्क्वेर प्लस B एक्स प्लस C लिगाट जिरो से कंपेर करके पहले ABC की वैलू निकाल लेते हैं आर रखने के बाद में एक बार प्लस सांइन दे लिगे एक्स की एक वैल्य हाजाएगी तो ऊसका एक रूट हो जाएगा आपको ने तो यह कैसे आता है नो प्रोग करके इंब बताता था अब बादा दिया और तो इसको याद रखना पड़ेगा बहुत आपका है याद करो इसको अब देखो यहाँ पर जो एक्स की वैलू रहती है उसी को इसके रूट्स या उसके सलूशन कहते है एक बार प्लस साइन ले लेते हैं इसका तो जो एक वैलू आएगी उसको अलफा ले लेते है एक एक्स की एक वैलू को अलफा लेते है अलफा एकल ट्यो यहां से प्लस का साइन लेते है तो माइनस बी प्लस अंडर रूट बी स्क्वेर माइनस पूर एसी अपॉन पुए यहां पर क्या की है अपनने टेकिंग पॉजेटिव साइट एकिंग पॉजेटिव साइट यह प्लस वी लिखा है शार्ट में इसको पॉजेटिव पड़ते है पॉजेटिव साइट एक बार इसका नेगेटिव साइन ले लो अएन पीटास एकलतियोउ एक बार घुए लेगी लेगी माइनस अंडरूब इस्क्वेर माइनस पॉर टेकिंग नेगेटिव सानी आप में अपनने नेगेटिव साइन थे किंग मेगेट्व को माइनस देख लो यहां से एक बार पोजिट्ट्व साइब लिए तो अलफा आगया यहां से एक बार नेगेट्व साइब लिए तो डिटा यह यहां अलफा और बीटा जो है ऑद्रट्रेटिक एक्वेशन के दो रूट्स कयलाते हैं यहां तो सलुप्र लब से अब यह roots बोला है मैंने इसको alpha और beta को देख है और यह दोनों है क्या alpha और beta यह x की values है एक बर plus value लिए अपने इसलिए उसको alpha ले लिए एक बर minus value लिए तो बीटे दोनों भी value x की चाहिए अब the roots alpha and beta are depending on the value यह alpha और beta जो है इसकी जो value है यह b square minus 4ac जो under root के अंदर दिख रहा है इसके ओपर depend करती जैसे देखो यहा b square minus 4ac यहां भी दिख रहा है और under root के अंदर b square minus 4ac यहां भी दो यह वाली जो भी value रहेगी वह value minus b में plus होगी यहां पर और यह वाली value यहां पर minus b में से minus होगी तो यह जो alpha और beta है इसकी जो value है यह b square minus 4ac के ओपर depend करती और इस b square minus 4ac को discriminant of quadratic equation जो इसकी बैस्की आपक्राइट तो अपर आपर आपक्सकी तो यह तो थे था यह व्यूट्ट आरिएक टांस पो प्रूट्टे का ग्यौट्टिय। प्रूट्था है खप्रूटूट्ट्टॉ। अर्परूट लूट्डट्टॉ रप्ट्टास्टूट्टूट्ट depending on the value of the value of b square minus 4ac. जो alpha और beta की जो values है तो इस value को पर depend कर रही है जो b square minus 4ac को और इस b square minus 4ac को discriminant क्याते हैं. This b square minus 4ac is called discriminant discriminant in or quadratic equation quadratic equation equation, it is denoted by, it is denoted by capital D, it is denoted by capital D that is, D is equal to, D power discriminant, D square minus 4ac, this is equal to D square minus 4ac, quadratic equation, which is alpha and beta, which is B square minus 4ac, this is B square minus 4ac, is called discriminant, it is called discriminant, it is denoted by capital D, capital D के लिए formula आगया अपने पास में, D, our discriminant is equal to B square minus 4ac और यह जो A, B, C आपको देख रहे हैं, यह आपको quadratic equation से नुख दाएंगे, जो quadratic equation given रहेगा, उसको A x square plus B x plus C is equal to 0 से compare करके ABC की value निकालेंगे और वो value को यहां रखेंगी, B square minus 4ac में और solve करेंगे, तो D की value आजाएगी, D for discriminant, जाद रहेगा discriminant, अब इसमें दो चीज आ गई अपने पास में, quadratic formula, quadratic formula है, x is equal to minus B plus minus under the square minus 4ac upon to A, इसमें से एक बार plus sign लो और एक बार minus sign लो तो इसके दो roots आवेंगे, एक को alpha बोल दो, alpha is equal to minus B plus minus under the square minus 4ac upon to A, और दूसरा वाला root minus sign लेने से आएगा, beta is equal to minus B minus under the square minus 4ac upon to A, यह alpha और beta इसके तो roots Cs के तो solution, अब यह जो alpha और beta दिख रहा है, इसकी जो value है, यह b square minus 4ac के ओपर depend कर रहे है, the values of roots alpha and beta are depending on the value of b square minus 4ac, this b square minus 4ac is per discriminant of quadratic equation, और इस b square minus 4ac को quadratic equation का discriminant कहते हैं, discriminant को d के तुरू represent करते हैं, that is d is equal to b square minus 4ac, अब इस discriminant की help से मैं आपको nature of roots of quadratic equation बतावा जो अपना topic था, यह nature of roots, अब यह है अपनी selection, nature of roots, चले इसमें तीन condition रहेगी, first, if e is greater than 0, the discriminant आप तो निकाले और वो 0 से बड़ा आ गया, 0 से बड़ा आ गया, greater than 0 मितलब कोई positive quantity आ गई, then the roots of quadratic equation quadratic equation are real and distinct, are real and distinct, distinct क्या मतलब होता है different, if d is greater than 0, then the roots of quadratic equation are real and distinct, अगर discriminant की value greater than 0 आ गई, मतलब कोई positive quantity यहागी 1,2,3,4 पर 0 से बड़ी कोई कीशी आ गई, तो उस condition में जो quadratic equation उसके roots real होंगे, real मतलब rational भी हो सकते है, rational भी हो सकते है और वो अलग अलग, alpha की value अलग होगी और beta की value अलग होगी, क्योंकि d जो है, यह d है आपका, 20 square minus 4ac, जब यह 20 square minus 4ac की value, d की value यहां रखेंगे, यह under root d हो जाएगा, यहां रखेंगे आपने d, d square minus 4ac को d रखे, under root d को minus d plus under root d करेंगे, तो alpha की एक value आएगी, यहां plus हुआ, और गोई d को यहां रखेंगे आपने, तो minus b minus under root d, इसमें से इसको minus करेंगे, तो दोनों की value real आएगे, alpha और beta लेकिन अलग अलग आएगे, क्योंकि इसमें plus हो रहा है d और इसमें से minus है, इसलिए उसको distinct, distinct मतलब different यह अलग आएगा, याद कर लो आप पहली condition, if d is greater than 0 अगर आता है, then the roots of quadratic equation are real and distinct, चलिए second condition, if d is equal to 0 आगया, discriminant 0 आगया आप, then the roots of quadratic equation are equal and real, equal and real. अपने डिस्क्रिमिनाट निकाले, b square minus 4HC मेलू रखके रुखो अगर एग्जैक्टली 0 के एक्वल आगया, then the roots of quadratic equation are equivalent, जो quadratic equation के जो roots है alpha और beta, वो equal भी होंगे और real भी होंगे, therefore, या that is, alpha is equal to beta, alpha जी वालू बीटा के एक्वल आएग, और यह value किसके equal होगी, देखो, आदेखने, इसको d रखे है अपने, यह 0 हो गया, 0 का under root 0, 0 plus minus कुछ नहीं हो, छोड़गो तो minus b बचेगा upon q यह बचे रहे, आपर d रखे है, आपने d को 0 रखे, यह 0 हो गया, minus 0 कुछ नहीं हो तो आप माइनस b upon q अगया, अगर quadratic equation के दोनों root equal है, तो आप यह बाला formula लगाके निकाल सकते है, alpha is equal to theta is equal to minus b upon q, d यहां से हट गया, वोगि 0 हो गया, minus b upon q, a, b, c की value आपके पास में quadratic equation रहती है, वो value इसके अंदर रखो, तो दोनों root की value एक जैसी आजाए, इसको कहते है, repeated roots यह equal, if d is equal to 0, then the roots are equal to alpha, beta or real है, a condition or, third, if d is less than 0, if d is less than 0, then the roots of quadratic equation, quadratic equation are not real, if d is less than 0, then the roots of quadratic equation are not real, if d is less than 0, then the roots of quadratic equation are not real, not real root, not real root, तो यह तीन condition बताया मैंने आपको, क्यों होंगे not real, तो अगर d is less than 0 है देखो, यहाँ पर d यह d square minus 4 यह इसको d रखे, अब यह value को negative आ गई आपकी minus 4 आ गए है जैसे d को आप यह under root minus 4 थोड़ी निकलेगा आप से, किसी negative quantity का square root नहीं निकलता, यह not real निकलता, इसे यहाँ पर d की value रखे, आपने यह minus 4 रखे तो यह minus 4 का अंडरो निकलेगा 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 इसलिए यह root real नहीं है, अगर d की value less than 0 आ गई तो उसके roots not real निकलेगा, चलो यात्रो जरतीनों कंडिशन, यह है nature of roots, इसके जो roots है, quadratic equation के दो roots है, अलपर उसका nature है, अगर d greater than 0 आ गया तो दोनों real होंगे और distinct होंगे, अगर d 0 के equal आ गया तो तुम्हों real होंगे और equal होंगे और real होंगे, और d अगर less than 0 आ गया तो इसके जो roots है, वो not real.